ब्रेकिंग न्यूज़, Hyundai का छोटा पैकेट बड़ा धमाका। नई लॉन्च कैस्पर में दिया गया है 940 लीटर का बूट स्पेस। जी हाँ दोस्तों, Hyundai मोटर इंडिया ने बीते दिनों अपनी कॉम्पैक्ट SUV वेन्यू का फेसलिफ्ट मॉडल लॉन्च किया है, जो कि काफ़ी सारे कॉस्मेटिक बदलावों के साथ लेटेस्ट फीचर्स से लैस है। आने वाले समय में वो अपनी बेस्ट सेलिंग SUV क्रेटा का भी फेसलिफ्टेड वर्जन लॉन्च करेगी। इन सभी के साथ ही Hyundai अगले कुछ महीनों में एक माइक्रो SUV कैस्पर को भी लॉन्च कर सकती है, जिसका मुकाबला टाटा पंच और मारुति इग्निस के साथ ही अपकमिंग सिट्रॉन C3 जैसी कारों से रहेगा। चलिए आपको बताते हैं कि Hyundai कैस्पर दिखने में कैसी होगी और इसकी संभावित कीमत और इसमें खासियत क्या रहने वाली है। वीडियो शुरू करूँ उससे पहले हमारे चैनल Real Auto News को सब्सक्राइब करके बेल के आइकन को भी दबा दीजिए ताकि आप कोई भी वीडियो मिस ना कर जाएँ। वेल, आपको बता दें कि Hyundai ने पिछले साल 2021 में अपने घरेलू बाज़ार में Hyundai Casper ultra compact car को पेश किया था, जिसे ग्राहकों से अच्छा खासा रिस्पॉन्स भी मिला था। साइज़ में छोटी दिखने वाली ये कार बड़े केबिन की वजह से अर्बन एरिया में ज़्यादा पसंद की गई। बाज़ार में अपनी मज़बूत पकड़ बनाने के लिए कंपनी ने कैस्पर वैन को बाज़ार में उतारा है। कंपनी इसको तैयार करने में काफ़ी समय से जुटी हुई थी। सबसे पहले इसके लुक और डिज़ाइन की मैं बात करूँ तो Hyundai की अपकमिंग माइक्रो SUV कैस्पर के लुक और फीचर्स में काफ़ी कुछ खास रहने वाला है। इसके फ्रंट में single slate grille, round shape headlamp के साथ ही एलईडी डीआरएल और लोअर बम्पर में एलईडी रिंग भी आपको देखने को मिलेंगे। कैस्पर में ज़्यादा aggressive bumper, silver finished skid plate और वायर एयर डैम दिया गया है। Hyundai कैस्पर में dual tone roof tails, squarish wheel arches, multi spoke alloy wheels के साथ ही ब्लैक प्लास्टिक क्लैडिंग भी आपको देखने को मिलेगी। वहीं बाकी के फीचर्स की बात करूँ तो इसमें dual tone interior, Android Auto और एप्पल कार प्ले सपोर्ट वाला 8 इंच का touch screen infotainment system, multifunctional steering wheel, adjustable handrest, connected car technology, reverse parking camera, dual airbags और कीलेस एंट्री समेत कई स्टैंडर्ड और सेफ्टी फीचर्स दिए जाएँगे। Upcoming micro SUV Hyundai Casper तीन हज़ार पाँच सौ पंचानवे एम एम लंबी, पंद्रह सौ पंचानवे एम एम चौड़ी और पंद्रह सौ पिछहत्तर एम एम ऊँची रहने वाली है। कैस्पर को के वन प्लेटफॉर्म पर डेवलप किया जाएगा और ये Hyundai वेन्यू से काफ़ी ज़्यादा इंस्पायर्ड होने वाली है। कैस्पर के इंजन और पावर की अब मैं बात कर लूँ तो इसमें 1.1 लीटर का नेचुरली एस्पिरेटेड पेट्रोल इंजन आपको देखने को मिलेगा, जो कि 69 पीएस की पावर जनरेट कर सकेगा। वहीं 1.2 litre naturally aspirated petrol engine 82 bhp तक की पावर जनरेट कर सकेगा। Hyundai कैस्पर को 5 स्पीड मैनुअल और ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन ऑप्शन के साथ भी पेश किया जा सकता है। तो चलिए अब कीमत की बात कर लेते हैं। तो इसकी कीमत तीन लाख छिहत्तर हज़ार रुपए के आसपास रह सकती है।
अभी तक इसकी कोई ऑफिशियल अनाउंसमेंट नहीं हुई है। आपको कैसी लगी है ये कार हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताएं। साथ ही अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को करें ज्यादा से ज्यादा share. Thank you for watching.